Hello and welcome back to my channel guys. तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं northeast united fc से रिलेटेड डेली अपडेट्स के बारे में। लेकिन दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि अभी तक आपने हमारे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दो और अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करना, क्योंकि ऐसे ही इंडियन फुटबॉल से related northeast united fc से रिलेटेड डेली अपडेट्स आप सभी को मेरे इस चैनल पर देखने को मिल जाएगा। और इंस्टाग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, आप वहां से डायरेक्ट फॉलो कर सकते हो। तो अब हम बात कर लेते हैं मेन टॉपिक के बारे में। तो आप सभी को पता ही है कि पार्थिव गोगोई जो कि ये सीज़न शानदार परफॉर्मेंस कर रहे हैं, लेकिन दोस्तों पिछले कुछ मैचेस से इनको गेम टाइम ज़्यादा मिल नहीं रहा है, इंजरी के कारण हो सकता है जैसे कि खबर है। लेकिन दोस्तों उन्हीं शुरुआती मैचेस के परफॉर्मेंस के दम पर एएफसी एशियन कप 2023 के प्रोबेबल स्क्वाड में पार्थिव गोगोई को रखा है हेड कोच इगोर स्टिमैक ने, जो कि काफ़ी बढ़िया खबर है इंडियन फुटबॉल के लिए, क्योंकि पार्थिव गोगोई बहुत ही ज़्यादा टैलेंटेड फुटबॉलर है। मात्र 20 साल के ही हैं पार्थिव गोगोई, तो इनको एक मौका मिला है अपने आप को प्रूव करने का। तो अभी तक तो प्रोबेबल स्क्वाड में पार्थिव गोगोई का नाम आया है और फाइनल स्क्वाड भी इगोर स्टिमैक के तरफ से जल्द ही अनाउंस किया जाएगा और कैंप लगने के बाद ही फाइनल स्क्वाड का अनाउंसमेंट करेंगे इंडियन नेशनल फुटबॉल टीम के हेड कोच इगोर स्टिमैक। तो दोस्तों आप सभी को पता ही है कि कल स्क्वाड के बारे में मैंने सारा डिटेल्स दे दिया है और ऑलमोस्ट 50 मेंबर्स का स्क्वाड है, जिनमें से मात्र 23-24 प्लेयर्स ही फाइनल स्क्वाड के लिए सिलेक्ट होंगे। तो अब देखना यह है कि पार्थिव गोगोई फाइनल स्क्वाड में अपनी जगह बना पाएंगे या फिर नहीं। होप मैं यही करता हूं कि पार्थिव गोगोई को फाइनल स्क्वाड में भी मौका मिले, क्योंकि ये डिजर्व करते हैं। और उसके बाद आगे बढ़े और बात करें northeast united fc के नेक्स्ट मुकाबले के बारे में, तो northeast united fc का अगला मुकाबला काफ़ी ज़्यादा कठिन है। लेकिन दोस्तों राहत की बात यही है कि northeast united fc अपने होम ग्राउंड में खेलने वाली है, जहां पर northeast united fc का रिकॉर्ड काफ़ी अच्छा है। Mohun Bagan एफसी के साथ 15 दिसंबर को रात 8 बजे northeast united fc अपने होम ग्राउंड में उतरने वाली है, जो कि काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट मैच होने वाला है। तो अब देखना यह है कि northeast united fc के हेड कोच जुआन पेद्रो बेनाली का स्ट्रैटेजी टैक्टिक्स क्या होता है, प्लेइंग 11 क्या होता है, ये देखना बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगा Mohun Bagan एफसी के खिलाफ। तो Mohun Bagan एफसी काफ़ी ज़्यादा ट्रबल में जा रही है, क्योंकि Mohun Bagan एफसी के काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर्स अभी फिलहाल इंजर्ड चल रहे हैं। तो northeast united fc के लिए ये मुकाबला आसान तो नहीं होने वाला है, लेकिन दोस्तों northeast united fc इस मैच से भी पॉइंट निकाल सकती है जहां तक मुझे लग रहा है। तो चलो दोस्तों फिलहाल ये वीडियो में इतना ही था। आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा। अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दो। तो चलो दोस्तों अब मिलते हैं अपने दूसरे वीडियो में।